नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुरु और आप सबका स्वागत है the Kuru review show में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं याली ड्रीम क्रिएशंस पब्लिकेशन के बारे में और बेसिकली हम बात करेंगे कि इनकी कौन कौन सी कॉमिक्स से कौन कौन से साल में कब कब आई हैं, उनका क्या प्राइस रहा है और कौन सी कॉमिक्स के ऊपर जो है वेब सीरीज़ बन रही है, किस कॉमिक्स के ऊपर जो है मूवी बन रही है और फ्यूचर प्लान्स क्या है याली ड्रीम क्रिएशंस के, कौन कौन सी कॉमिक्स से आने वाली हैं, इन सब पे हम डिस्कस करेंगे। याली ड्रीम क्रिएशंस जो है वो फाउंड की गई अश्विन श्रीवत्संगम जी के द्वारा जुलाई 2012 में। वो समिक दास गुप्ता और सुरोदय डे को मिले सोशल मीडिया पे और उन्होंने डिसाइड किया कि एक ग्राफिक नॉवल निकाली जाए। और 2013 में जो है फ़र्स्ट ग्राफिक नॉवल आई YDC की तरफ से, जिसका नाम था कारवा। ये 80 पेज की एक ग्राफिक नॉवल थी। इसमें पेंसिलिंग की गई थी विकास जी के द्वारा, कलरिंग की गई थी विश्वनाथ जी के द्वारा। कारवा जो है वो इंस्पायर थी हॉलीवुड की कुछ मूवीज़ से, from dusk till dawn and thirty days of night, और कुछ कुछ एलिमेंट्स बॉलीवुड के भी उठाए गए थे। इसकी जो है सेकंड प्रिंटिंग हुई है अभी हाल ही में इंग्लिश वाले वर्जन की, जिसका रेट है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ और आपको जो है डिस्काउंट के साथ ये याली ड्रीम क्रिएशंस की साइट पे फोर थर्टी रुपीज़ की मिल जाएगी। इसके बाद जनवरी और फरवरी 2014 में जो कोलकाता बुक फेयर हुआ था, उसमें YDC ने अपनी दूसरी ग्राफिक नॉवल लॉन्च की, जिसका नाम था Devi Chaudhrani. ये जो है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी की नॉवल एडेप्टेशन थी। इसमें भी सेम टीम ने काम किया जो कारवा में थी और इसका जो है खाली वॉल्यूम वन ही आया। वॉल्यूम टू के बारे में मैंने सुना कि लास्ट ईयर इसका प्लान ड्रॉप कर दिया गया है, तो मुझे लगता है कि YDC को वॉल्यूम टू भी लाना चाहिए ताकि जो पाठक जुड़े हैं वॉल्यूम वन पढ़ के उनको एक क्लोज़र मिले वॉल्यूम टू में। Devi Chaudhrani में जो टोटल नंबर ऑफ़ पेजेस थे वो थे 88। इसका प्राइस 250 था, पर डिस्काउंट के साथ आपको अमेज़न पे 200 का मिल जाएगा। शायद आपको डिलीवरी चार्ज भी पे करना पड़े तो आप देख लीजिएगा, वो जैसे भी रहेगा अगर आप लेना चाहें तो। इसके बाद 2014 के बेंगलोर कॉमिक कॉन में YDC ने अपनी तीसरी ग्राफिक नॉवल लॉन्च करी, जो थी कारवा का prequel Karva blood wars part first. इसमें टोटल 32 पेज थे और इसका रेट था 140। आपको ये डिस्काउंट के साथ मिल सकती है एक सौ पच्चीस रुपये में स्पीच बबल से। इसके बाद जो है YDC ने जल्दी ही अपनी कारवा ब्लड वार्स का पार्ट टू भी रिलीज़ कर दिया। वो भी सेम बत्तीस पेज और रेट उसका 140 था, वो भी आपको एक सौ पच्चीस रुपये की मिल सकती है स्पीच बबल से। स्प्रिंग 2015 में YDC ने कारवा का blood war issue third release किया। इसमें भी सेम बत्तीस पेज थे, पर इसका प्राइस थोड़ा बढ़ गया, एक सौ पैंतालीस रुपये हो गया। समर 2015 में YDC ने अपनी पहली हिंदी ग्राफिक नॉवल लॉन्च करी, जो थी कारवा ही। ये बेसिकली इंग्लिश वर्जन का ट्रांसलेशन किया गया था और इसका प्राइस अब के टाइम में टू फोर्टी नाइन रुपीज़ है और आपको सेम नंबर ऑफ़ पेजेस मिलेंगे। पर इसका थोड़ा जो है साइज़ थोड़ा छोटा है, जो इंग्लिश वाली थी उससे थोड़ा अलग है इसका साइज़। तो आप चेक कर लीजिएगा, ये आपको मिल जाएगी शायद अमेज़न या YDC पे भी डिस्काउंट में। तो विंटर 2015 में जो है YDC ने लॉन्च करी अपनी ब्लड वार इशू का final part Delhi comic con में। इसमें टोटल 44 पेजेस थे और इसका प्राइस था वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। आपको डिस्काउंट के साथ ये भी कहीं ना कहीं मिल जाएगी। अगर आपको इन चारों कॉमिक्स का पैक चाहिए तो इन चारों कॉमिक्स का आपको पैक जो है अमेज़न पे पाँच सौ रुपीज़ का दिखा रहा है अभी तो पाँच सौ रुपीज़ का मिल जाएगा। और कहानी इसकी बहुत ही उम्दा है। आप ये मत सोचिएगा कि कहानी जो है कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। कारवा हो या कारवा ब्लड वॉर्स हो, दोनों की कहानी बहुत ही अच्छी थी। फेब 2016 में YDC ने अपनी पहली सुपर हीरो कॉमिक्स लॉन्च करी, जिसका टाइटल था रक्षक। और ये रक्षक जो है नाम दिया गया था अश्विन जी के द्वारा। इसका जो प्राइस था वो था 350 और इसके टोटल नंबर ऑफ़ पेजेस 72 थे। अप्रैल 2016 में जो है कारवा ब्लड वॉर्स का एक हिंदी संस्करण रिलीज़ किया गया, जिसको नाम दिया गया खूनी जंग। इसमें 128 पेजेस थे, तो आप ले सकते हैं जहाँ से भी आपको लेना है। YDC पे ये 325 की है, अब इसमें डिस्काउंट है या नहीं ये मेरे को आइडिया नहीं। अमेज़ोन पे ये 230 की है, पर आपको डिलीवरी चार्जेस पे करने पड़ेंगे। रक्षक का जो इश्यू टू था वो 2016 अगस्त में आया। इसमें भी सेम 72 पेजेस और इसका भी रेट 350 था। रक्षक ओरिजिन सीरीज़ का थर्ड इशू आया आपका समर 2017 में। इसमें टोटल नंबर ऑफ़ पेजेस 120 थे। इसका प्राइस था 490 रुपीज़। थोड़ी सी गैप के बाद जो है समर 2017 में ही आपकी दो कॉमिक्स से साथ में आई, जो थी रक्षक ओरिजिन सीरीज़ का फिनाले, जो था फोर्थ इशू। इसमें टोटल 90 पेजेस अराउंड थे और इसका प्राइस था आपका थ्री हंड्रेड एटी रुपीज़। और साथ में जो है याली DREAM CREATIONS ने अपनी एक पहली हार्ड बाउंड कॉमिक्स रिलीज़ करी, जिसका टाइटल था the village. इसका प्राइस था सिक्स हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़। तो इसके number of pages I guess one twenty eight थे, अगर नहीं थे तो आप मुझे करेक्ट कर दीजिएगा कमेंट में। इसके बाद जो है याली DREAM CREATIONS की कॉमिक्स काफ़ी टाइम तक नहीं आई। नवंबर 2020 में कारवा का फिनाले रिलीज़ किया गया, जिसका नाम था कारवा वेंजेंस। ये जो है डायरेक्ट सीक्वल थी कारवा का। ये एक ग्राफिक नॉवल थी 140 पेज की। इसको लिखा गया था श्रमिक दास गुप्ता जी के द्वारा और इसका प्राइस था थाउजेंड रुपीज़। अप्रैल 2021 में रक्षक की सेकंड सीरीज़ लॉन्च की गई और उसका जो फर्स्ट पार्ट था उसका नाम था क्रैकडाउन। इसका प्राइस रखा गया था सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़। इसमें नंबर ऑफ़ पेजेस अराउंड 128 थे और ये पहली बार जो है एक वर्जिन कवर में निकाली गई कॉमिक्स थी याली DREAM CREATIONS के द्वारा। और कारवा वेंजेंस का एक हिंदी ट्रांसलेशन करके जो है वो कॉमिक हिंदी में भी लॉन्च की जा रही है। उसका नाम रखा गया है कारवा प्रतिशोध और इसका प्राइस है अराउंड एट हंड्रेड रुपीज़ और इसमें नंबर ऑफ़ पेजेस आपको पता ही है वन फोर्टी है। तो ये ग्यारह अक्टूबर को रिलीज़ हो रही है। और अब हम बात करते हैं YDC की आने वाली कॉमिक्सों की। तो जो सबसे पहली कॉमिक्स आ रही है वो है अक्टूबर लास्ट में या नवंबर स्टार्ट में। उसका नाम है कोड नेम अल्फ़ा। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में साथ में रिलीज़ की जाएगी। इसके राइटर जो हैं वो है बिजॉय रविंद्रन। ये पहली बार जो है YDC के लिए लिख रहे हैं। YDC ने अपने फेसबुक पेज पे एक स्नीक पिक दिया था एक कॉमिक्स का जो लॉन्च होने वाली है 2022 में। उसका नाम है science of the cursed king और ये जो है आपकी विश्वकर्मा के ऊपर है शायद। और साथ में जो है रक्षक क्रैकडाउन का सेकंड पार्ट भी आएगा अगले साल ही। तो ये दो कॉमिक्स अभी लाइनअप में है और तीसरी जो है कोड नेम अल्फ़ा वो इसी साल आ जाएगी। तो तीन कॉमिक्सों का लाइनअप है अभी YDC का और हो सकता है कि फ्यूचर में हमें और कॉमिक्स दिखे YDC की तरफ से। तो दोस्तों YDC की तरफ से जो अब तक सीरीज़ आई है वो है आपकी कारवा सीरीज़, दूसरी है रक्षक सीरीज़ और बाकी जो वन कॉमिक थी वो थी आपकी Devi Chaudhrani और एक थी the village. तो कारवा जो है टोटल अगर आप इंग्लिश में देखें तो छः कॉमिक्स आई हैं। फर्स्ट जो थी वो सिंगल शॉट आई थी और सेकंड में जो है चार पार्ट में डिवाइड किया गया इंग्लिश में और थर्ड जो है वो फिर से एक सिंगल शॉट ही निकाली गई। और अगर आप हिंदी में देखें तो हिंदी में दो ऑलरेडी आ चुकी है, तीसरी आने वाली है कारवा की। तो टोटल कारवा में नौ कॉमिक्स से आई हैं, तीन हिंदी में और छः इंग्लिश में। और अगर आप रक्षक की बात करें तो रक्षक में अब तक पाँच कॉमिक्स से आ चुके हैं। चार कॉमिक्स से जो है वो फर्स्ट सीरीज़ की थी रक्षक ओरिजिन सीरीज़ और सेकंड जो है वो अभी स्टार्ट हुई है, उसका फर्स्ट पार्ट आ चुका है। सुनने में आया उसके तीन पार्ट हैं और विलेज जो है आपको पता ही है वो सबसे पहली हार्ड बाउंड कॉमिक्स थी इनकी और एक जो थी वो Devi Chaudhrani थी जिसका आप सेकंड पार्ट नहीं आ रहा है। तो ये टोटल कॉमिक्स से आपकी आई हैं या YDC की तरफ से। अगर आपको कारवा का रिव्यू देखना है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आपको कारवा के सेकंड ब्लड वॉर्स का रिव्यू देखना है तो आप हमारे फेसबुक ग्रुप पे जाके भी देख सकते हैं, वहाँ पे चारों की चारों कॉमिक्स का रिव्यू किया गया है। और बाकी जो कॉमिक्स हैं उनका रिव्यू हम जल्दी ही करेंगे। आप विलेज का भी जो है फेसबुक ग्रुप पे रिव्यू देख सकते हैं हमारे। तो दोस्तों ये तो बात हुई YDC की जर्नी जो कॉमिक्स इंडस्ट्री में कैसे आगे बढ़ी। अब बात कर लेते हैं कि YDC की इन्हीं कॉमिक्स की कौन-कौन सी टीवी सीरीज़ आ रही है और कौन सी कॉमिक्स की जो है मूवी बन रही है। तो विलेज को जो है एक वेब सीरीज़ के तौर पे जो है अमेजन प्राइम ने ख़रीद लिया है और इसको जो है मिलिंद राव जी जो असिस्टेंट डायरेक्टर थे मणिरत्नम के वो डायरेक्ट करेंगे। और ये प्रोजेक्ट अभी जो है नवंबर 2021 में फ्लोर पे जाएगा और होपफुली मुझे लगता है कि 2022 में आप इसको जो है जून जुलाई में जो है आप देख सकते हैं अमेज़न प्राइम पे। अब जो मूवी एडेप्टेशन हुआ है वो हुआ है Rakshak a hero among us series का। इस पे जो है संजय गुप्ता जी ने फीचर फिल्म बनाने का फैसला किया था दिसंबर 2019 में। और इसमें जो अभी तक न्यूज़ आई है वो आई है कि जॉन अब्राहम ऐसे लीड रोल में काम करेंगे, जो आदित्य शेरगिल था उसका रोल जॉन अब्राहम प्ले करेंगे। और आपको अगर थोड़ा आइडिया चाहिए रक्षक का तो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो है इंस्पायर्ड है काफ़ी ज़्यादा बैटमैन से। और इसमें जो है कुछ कुछ इवेंट्स जो है वो रियल लाइफ इवेंट्स को लिया गया है रक्षक सीरीज़ में। रक्षक का जो फर्स्ट पार्ट था उसमें वो एक रियल लाइफ इवेंट का ही जिक्र था जो हुआ था दिल्ली में 2011 में निर्भया केस, उसका जिक्र था। तो मुझे लगता है कि ये मूवी काफ़ी अच्छी होगी और इसके आने के बाद जो है थोड़ा कॉमिक इंडस्ट्री को शायद बूस्ट मिले। अभी तक तो मेरी प्रिडिक्शन यही है। साथ में सुनने में ये भी आया है कि जो कारवा है उस पर भी बात चल रही है वेब सीरीज़ बनाने के लिए, जो है कि इसकी भी वेब सीरीज़ निकाली जाए। तो हो सकता है आपको फ्यूचर में कारवा के ऊपर भी एक वेब सीरीज़ देखने को मिले। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको याली DREAM CREATIONS की जर्नी के बारे में बताया, कौन-कौन सी कॉमिक्स उनकी अडेप्ट हो रही है OTT प्लेटफॉर्म्स में या मूवीज़ बन रही है उसके बारे में बताया। तो ये मेरा एक पूरा ओवरव्यू था YDC को लेके। तो दोस्तों, साथ में मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं सारी कॉमिक्सों के लिंक, जहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। आप जो है खुद भी सर्च करिए, अगर आपको कुछ अच्छी डील मिले तो आप वहाँ से लीजिए। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।